Hello friends, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूंगी ये है Lahori Gosht Boti, जो कि एक mutton की प्रिपरेशन है और इसे बनाने में बिल्कुल ही मिनिमम तेल या घी का यूज़ होता है। तो आइए चलिए विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम इसकी रेसिपी देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने साढ़े सात सौ ग्राम mutton लिया है, उसमें डाला है दो चम्मच Ginger garlic paste, आधा नींबू का रस और दो चम्मच Vinegar। Vinegar हम mutton को टेंडराइज करने के लिए यूज़ करेंगे। ये नॉर्मल Vinegar है। उसी के साथ ही डाला है एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा चम्मच GARAm MasalaPowder, दो चम्मच खसखस या पोस्तो जिसे कहते हैं और काजू का पेस्ट, आधी छोटी कटोरी फिटी हुई दही। ये हंग कर्ड है फ्रेंड्स, आप जब फेंटेंगे दही को बहुत अच्छी तरीके से फेंट लें, उसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। साथ ही में मैंने डाल दिया है दो चम्मच सरसों का तेल और इसे अच्छे से मिक्स करके दो घंटे के लिए रख देना है। दो घंटे हो चुके हैं। मैंने यहाँ पे एक पैन बिठाया है, पैन में डाला है सिर्फ एक चम्मच घी और उसे एक ब्रश के हेल्प से चारों तरफ फैला लिया है। उसके बाद मैंने इसमें mutton के पीसेस को डाला है। इसमें अभी marination किया हुआ मसाला मैंने नहीं डाला है और इसे अच्छे तरीके से उलट पलट करके दोनों तरफ से सेक ले, जब तक कि दोनों साइड इसके बिल्कुल भी रेड ना हो जाए और ये पानी, दही का पानी जब तक सूख ना जाए तब तक आप इसे उलट पलट करके सेक लें। आप इसे चाहे तो ग्रिल पैन में भी ग्रिल कर सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा mutton का पानी बिल्कुल भी सूख चुका है। अब हम इसमें marination वाला मसाला डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। फिर मैंने ऊपर से करीबन एक या दो चम्मच घी डाला होगा और इसे 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर कवर करके रख दे। 10 मिनट हो चुके हैं और ये देखिए 10 मिनट के बाद मैंने एकदम भी लो कर दिया था फ्लेम को। 10 मिनट के बाद मैंने कवर हटाया है और हमारा mutton कुछ इस तरीके की दिख रही है। उसके बाद मैंने फिर से कवर कर दिया था इसको। इस mutton को लो फ्लेम पर ढक ढक कर पकाए ताकि ये mutton में पानी ना लगे और ये गल जाए बहुत अच्छी तरीके से। ये देखिए, ये हमारा mutton बिल्कुल भी बनकर तैयार है। फ्रेंड्स, मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि मेरे चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ ये रेसिपी ज़रूर शेयर करें। मैं अपने हर video में कहती हूँ कि आप जब तक मेरी रेसिपीज़ को बनाइएगा नहीं, आपको इसके टेस्ट का पता नहीं चलेगा। और ये हमारी Lahori Gosht Boti बनकर बिल्कुल भी रेडी है। बिल्कुल भी कम ऑयल में, इसमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं है। Thank you for watching. Have a good day.